अयोध्या में भगवान श्री राम की जन्मभूमि पर राम मंदिर के निर्माण के लिए होने वाले भूमि पूजन में अब कुछ ही समय बाकी रह गया है। ऐसे में अयोध्या में कार्यक्रम की सभी तैयारियाँ भी पूरी हो चुकी हैं। अयोध्या को भी दुल्हन की तरह सजाया गया है। साढ़े बारह बजे मंदिर की भूमि पूजन शुरू हो जाएगी। अयोध्या में भूमि पूजन के इस कार्यक्रम को दीपावली पर्व की तरह मनाया जा रहा है। भूमि पूजन के कार्यक्रम के लिए पूरी अयोध्या नगरी को त्रेता युग की थीम पर सजाया गया है। भूमि पूजन से पहले पूरी अयोध्या सज धज कर तैयार है। भूमि पूजन को लेकर साधु संतों में भी जबरदस्त उत्साह देखने को मिल रहा है। आश्रमों में भजन कीर्तन चल रहे हैं और लोग बधाई गीत गा रहे हैं। पूजन के एक दिन पहले से ही पूरी अयोध्या नगरी रोशनी से जगमगा उठी है। अयोध्या शहर बुधवार रात तक जगमग रहेगा। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो मंगलवार को यहाँ तीन लाख इक्यावन हजार दिए जलाए गए। अयोध्या प्रशासन ने बताया कि एक लाख पच्चीस हजार दीपक सरयू घाट राम की पीढ़ी पर जलाए गए। इसके अलावा पच्चीस हजार भरत कूप, छोटी चेक में ग्यारह हजार, बड़ी चेक में बारह हजार, हनुमानगढ़ी में ग्यारह हजार, जन्मभूमि में एक सौ एक, इसके अलावा और भी कई जगहों पर दीपक जलाए गए। बता दें कि राम मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों ही होना है। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी अयोध्या में उपस्थित रहेंगे। साथ ही अन्य बड़े नेता और अतिथि भी यहाँ आएंगे। कोरोना वायरस के प्रकोप को देखते हुए कार्यक्रम में करीब 200 लोगों को ही न्योता दिया गया है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।